नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel Satya excellent में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं जो भूमिगत केबल, जिसका मैंने पहले ही एक वीडियो अपलोड कर दिया है, यदि आप उसको देखना भी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। दोस्तों वो फर्स्ट पार्ट था, उसमें आपको केवल पच्चीस ही क्वेश्चन बताया गया था और ये, ये इसका सेकेंड पार्ट है जिसमें आपको पच्चीस क्वेश्चन और भी बताया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। ये भूमिगत के भूमिगत केबल अर्थात Underground Cable से संबंधित इसमें महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताया गया है, जो आगे आने वाले एग्जाम 4th समेस्टर का जो है उसमें ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 के से। ठीक है, तो 26 क्वेश्चन है कि उपयोग किए गए विद्युत रोधी के आधार पर केबल का प्रकार नहीं है। ऑप्शन आपके सामने है, देख लीजिए। ऑप्शन ऑप्शन दिया है खनिज विद्युत रोधी केबल, बी ऑप्शन दिया है रबर विद्युत रोधी केबल और सी ऑप्शन दिया है गैस विद्युत रोधी केबल और डी ऑप्शन दिया है कागज विद्युत रोधी केबल। ठीक है, तो इसमें आपका जो सही आंसर आएगा इसका ऑप्शन नंबर सी अर्थात गैस विद्युत रोधी केबल। ठीक है, तो ये हमारा सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एस्बेस्टस की प्रतिरोधकता का मान होता है। जो एस्बेस्टस होता है उसकी प्रतिरोधकता का मान पूछ रहा है कि उसका प्रतिरोध का का मान कितना होता है। ठीक है, तो ऑप्शन आपके सामने है, इसमें से जो आपका राइट आंसर आ जाएगा इसका जो ऑप्शन नंबर ए दिया है एक दशमलव छः गुणे ten to the power five ohm centimetre, तो ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं छब्बीस को सॉरी अट्ठाईस क्वेश्चन की। वल्कनीत इंडिया रबर में गंधक की प्रतिशत मात्रा होती है। तो उसमें पूछ रहा है कि जो वल्कनीत इंडिया रबड़ है उसमें गंधक की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है। तो इसमें प्रतिशत मात्रा कितनी होती है, तो ये होती है एक से पाँच प्रतिशत तक होती है। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, केबल की स्थिति फिक्स करने के लिए ट्रोफिंग को रिक्त स्थान दिया है से भरकर दबा दिया जाता है। ठीक है, ऑप्शन आपके सामने है। देखिए ऐसे ही क्वेश्चन जो परीक्षाओं में आपको पूछे जाते हैं, बहुत ही कंफ्यूजन टाइप के क्वेश्चन है जो अक्सर परीक्षाओं में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन आप देख लीजिए, सोई देख लीजिए, इसका ऑप्शन ए दिया है, बी दिया है और सी और डी ऑप्शन दिया है। और इसमें जो आपका राइट आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी अर्थात बिन टू मीन, तो ये हमारा बी वाला ऑप्शन राइट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वी आई आर का पूरा नाम क्या है। ठीक है दोस्तों, ये फर्स्ट समेस्टर का भी प्रश्न एक बनता है जो वी आई आर से संबंधित है। तो इसका जो पूरा जो नाम पूछा है कि ये वी आई आर जो है इसका पूरा नाम क्या है, तो ये वल्कनीत इंडिया रबड़। तो हमारा जो बी ऑप्शन दिया है ये ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे एम्पियर टेप कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, संचेतित कागज, वार्निश केब्रिक और सी ऑप्शन दिया है पीवीसी और डी है कल्कनित बिटुमेन। तो ठीक है, तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी अर्थात वार्निश कैम्ब्रिक, तो हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पीवीसी का पूरा नाम क्या है। देखिए ये भी क्वेश्चन फर्स्ट समेस्टर का है, लेकिन 4th समेस्टर में भी आपको ये सब क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तो ये पीवीसी का पूरा नाम पूछा है, तो इसका होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो हमारा जो सी वाला ऑप्शन दिया है ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, पॉलीविनाइल पॉली पॉलीविनाइल क्लोराइड, सॉरी ये डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, केबल के इंसुलेशन की मोटाई निर्भर करती है। जो केबल होता है उसकी इंसुलेशन की जो मोटाई होती है वो किस पर निर्भर करती है? ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन दे दिया है कि केबल के आकार पर, बी ऑप्शन है केबल की लंबाई पर, और सी ऑप्शन दिया है केबल के विभव पर, और डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर जो दिया है डी, सॉरी ये सी वाला, केबल के विभव पर, तो ये हमारा ये सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है कि वल्कनित इंडियन रबर के परावैद्युत सामर्थ्य का मान होता है। जो परावैद्युत सामर्थ्य होता है उसका मान पूछा है कि कितने से कितने तक होता है। ठीक है, तो इसमें जो आपका ऑप्शन है ये सी वाला 100 से 250 के बी प्रति सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संचेचित संसेचित कागज के परावैद्युत सामर्थ्य का मान होता है। ठीक है, ये देखिए जो संसेचित पूछा है, जो कागज होता है उसका परावैद्युत सामर्थ्य का मान पूछा है कि कितना होता है। तो इसका मान कितना होता है, तो इसका होता है 300 केबी से केबी प्रति सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये इतने होता है, तो हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पीवीसी का गुण नहीं है। जो ऑप्शन नीचे दिए गए हैं इनमें से पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है जो पीवीसी का गुण नहीं दर्शाता है। ठीक है, तो ऑप्शन आपके सामने है, दिया है कि इसकी परावैद्युत सामर्थ्य उच्च होती है, और ये बी वाला ऑप्शन दिया है कि इसकी प्रतिरोधकता उच्च होती है, और सी ऑप्शन दिया है कि यह आर्द्रता ग्राही होता है, और डी ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर जो सी दिया है यह आर्द्रता ग्राही होता है, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, वल्कनीत बिटुमिन की प्रतिरोधकता का मान होता है। ऑप्शन आपके सामने है, देख लीजिए। और इसमें जो आपका सही ऑप्शन सही हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा। तो ये डी वाला दिया है जो दस की घाते चौदह ओम सेंटीमीटर, ठीक है, तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रत्यक्ष रूप से केबल बिछाने की विधि में केबलों के मध्य परस्पर मध्य जो बीच के परस्पर दूरी की दूरी पूछ रहा है कि जो से, सेमी होती है कितनी रखी जाती है, जो सेंटीमीटर में दूरी होती है वो कितने सेंटीमीटर तक रखी जाती है, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन ए दिया है दस, बी बीस और सी ऑप्शन तीस दिया है और डी चालीस दिया है। तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा इसका ऑप्शन नंबर जो सी दिया है तीस सेंटीमीटर, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भूमिगत केबल बिछाने के लिए केबल को जंग संरक्षण आदि प्रभाव से दूर रखने हेतु किसकी परत चढ़ाई जाती है। ऑप्शन आपके सामने दिया है वेलके लाइट और बी दिया है बिटुमिन और सी ऑप्शन दिया है सल्फर और डी दिया है पीवीसी। तो इसमें आपका जो सही आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर ए बैकेलाइट। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि केबल में प्रयुक्त विद्युत रोधी पदार्थ की विद्युतशीलता खाली स्थान है होना चाहिए, अर्थात कैसा होना चाहिए। ऑप्शन है उच्च, बी ऑप्शन है निम्न और सी ऑप्शन है स्थिर और डी है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए अर्थात उच्च होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है प्राकृतिक रबर होती है। ऑप्शन है ऊष्माग्राही, बी है ऊष्माक्षेपी और सी ऑप्शन है आर्द्रताग्राही और डी है इनमें से कोई नहीं। देखिए ये चारों ऑप्शन बहुत कंफ्यूजन करके दिया है और इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर सी अर्थात आर्द्रताग्राही, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है वल्कनीत इंडिया रबर के विशिष्ट प्रतिरोध का मान होता है, अर्थात कि इसका प्रतिरोध का मान कितने ओम के बराबर होता है, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर सी दिया है अर्थात दस की घाते चौदह ओम सेंटीमीटर, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि संसेचित कागज की विशिष्ट प्रतिरोधता का मान होता है। ऑप्शन आपके सामने है, देखिए इसमें जो सी वाला ऑप्शन दिया है दस की घाते नौ ओम सेंटीमीटर, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है वल्कनीत बिटुमिन का ज्वलनांक ताप होता है, अर्थात जो ये बिटुमिन का ज्वलनांक ताप होता है वो कितना होता है, इसमें पूछने का मतलब क्वेश्चन का ये है, ठीक है। ऑप्शन आपके सामने है, देखिए 110 दिया है, 210 दिया है और 190 दिया है और डी दिया है 230, और इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा 230, ठीक है। अगला क्वेश्चन है वायु में भंगुर विद्युत रोधी पदार्थ है। ऑप्शन आपके सामने है संश्लेषित कागज, बी है गटा पर्चा और सी है पीवीसी और डी है एस्बेस्टस। तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा, जो ऑप्शन नंबर जो दिया है इसका, ये बी वाला पीवीसी, तो ये हमारा बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जो आपको इसका पहले ही पूरा नाम बता दिया गया है पॉलीविनाइल क्लोराइड, तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष रूप से केबल बिछाने की विधि में डग की चौड़ाई होती है। जो चौड़ाई जो पूछ रहा है इसकी चौड़ाई कितनी होती है, ठीक है, तो इसकी चौड़ाई कितनी होती है, तो इसकी चौड़ाई 45 सेंटीमीटर होती है। तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केबल में उत्पन्न होने वाला दोष है, ठीक है, ऑप्शन आपके सामने है खुला पथ दोष, बी है लघु पथित दोष और सी ऑप्शन दिया है भू दोष और डी दिया है ये सभी। तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर डी, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ये ऑप्शन सभी सही है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पीवीसी के प्लास्टिक गुण निर्भर करते हैं। जो पीवीसी होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड, उसके जो प्लास्टिक गुण है वो किस पे निर्भर करते हैं, ठीक है, तो वो जो निर्भर करते हैं ये प्लास्टिक साइजर की मात्रा पर, ठीक है, तो हमारा ये सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संसेचित कागज का सुरक्षित तापमान होता है। जो संसेचित कागज होता है उसका सुरक्षित तापमान कितना होता है? ऑप्शन दे दिया है आपको, 50 दिया है, 60 दिया है और 80 दिया है और 95 दिया है, ठीक है। तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा ये ऑप्शन नंबर इसका जो दिया है सी वाला, सॉरी जो डी वाला ऑप्शन दिया है 95, तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है और उम्मीद करता हूँ कि यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं या पुराने हैं तो एक लाइक ज़रूर कर लेंगे और पुराने जो हैं वो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑन कर ले, ठीक है, इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो प्राप्त करने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, 50 क्वेश्चन है, कैल्शियम और मैग्नीशियम का सिलिकेट रूपी विद्युत रोधी पदार्थ है। ऑप्शन आपके सामने है गट्टा पर्चा और बी ऑप्शन दिया है पीवीसी और सी है संसेचित कागज और डी ऑप्शन है इसका एस्बेस्टस, ठीक है। तो इसमें आपका जो सही आंसर आ जाएगा इसका ऑप्शन नंबर जो दिया है ये ऑप्शन नंबर जो डी दिया है एस्बेस्टस, ठीक है, तो ये हमारा राइट आंसर होगा। दोस्तों इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।